प्रधान मंत्री नरींदर मोदी ने पूर्व पीम अटल विहारी वाजपई की जंत्री के मोके पर पानी बचाने का मंत्र देते हुए अटल भूजल योजना को लौंच किया उन्होंने देश के सभी नागरिकों युवाव किसानों से जल संरक्षन की अपील की दिली के विज्ञान भवन में इस योजना की शुरुआत करते हुए कहा कि जल जीवन मिशन हर घर तक जल पहुचाने का काम करेगा अटल भूजल योजना उन शेत्रों पर विशेश ध्यान देगी जहां ग्राउंड वोटर बहुत नीचे गई हुई है या तेजी से नीचे जा रही है इस मोके पर उन्होंने हिमाचल को लेह लधाक से जोडने वाले रोहतांग टनल का नाम अटल टनल करने का भी एलान किया उन्होंने कहा कि यह है टनल सुरक्षा के साथ साथ टूरिजम की दिष्टी से भी बहुत महतपुन है प्रधान मंतरी ने कहा कि मैंने कभी सोचा नहीं था कि अटल जी के सपने को उनके नाम से जोडने का मुझे स्वभा की मिलेगा ग्राउंड वाटर के नीचे जाने पर चिंता जताते हुए प्रधान मंतरी ननेंदर मोदी ने कहा कि जब मैं पंजाब में काम करता था तो उस वक्त वहाँ पर इसकी चर्चा होती थी कि पानी इतना उपर है कि खेती को नुकसान हो रहा है लेकिन आज 20 साल बाद यह चर्चा है कि पानी इतना नीचे है कि खेती को नुकसान हो रहा है उन्हेंने कहा कि पानी जैसी मूल आफशक्ता के लिए जिस नीती की जरूरत है उसे पिछली सरकारों नहीं अपनाया प्रदान मंतरी नरेंदर मोदी ने कहा कि यटल भूजल योजना का सबसे ज्यादा लाब उन साथ राज्यों को होगा जहां भूजल का स्थर बहुत तेजी से नीचे जा रहा है उन्होंने कहा कि इस योजना से महाराष्ट हरियाना करनाटक गुजरात, MP, UP और राजस्तान साथ राज्यों को बहुत ज्यादा फाइदा मिलेगा उन्होंने कहा कि यह साथ राज्ये हैं लेकिन एक तरफ से यह हिंदूस्तान का 50 पर्तिशत हिस्सा है इन साथ राज्यों के 78 जिलों में 83 सो से जादा गाओं में भूजल किस्तिती बहुत खतरनाक है पीएम मोदी ने इस पर जोब मोट रोब का मंत्र दोरहाते हुए कहा कि हमने गुजरात में शुगर मिलों से कहा कि वे सिर्फ उन्हें किसानों से गन्नाले जो सिंचाई में संक्रपलिंग का इस्तमान करते हैं इसका नतीजा यह हुआ कि गन्नी का उत्पादन भी बड़ा और भूजल का स्तर भी नीचे जाने से रुखा उन्हेंने कहा कि किसानों को जागरूप करना होगा कि वे सिंचाई के लिए नई तकनीकों का इस्तमाल करें जादा पानी की जरूत वाली फसलों की सिचाई में स्क्रिम्पलिंग जैसी तकनीक अपनाए प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने कहा कि बहुत ज्यादा पानी की जरूत वाली फसले यहां बोई जा रही है वहां भूजल का स्तर तेरी से नीचे गीर रहा है इसलिए किसानों को जल संरक्षन के मैतव को समझाना होगा जिमेदारी हम सभी नागरीकों और किसानों की है अटल जल योजना में इसलिए यह भी प्रवधान किया गया है कि जो ग्राम पंचायते पानी के लिए अच्छा काम करेगी इन्हें इंसेंटिव दिया जाएगा प्रधान मंत्री ननेंदर मोधी ने कहा कि जल जीवन मीशन हर घर तक जल पहुचाने का काम करेगा और अटल जल योजना उन शेत्रों पर विशेश ध्यान देगी जहां ग्राम वाटर बहुत तेजी से नीचे गिर रहा है या तेजी से नीचे जा रहा है जिस तरह हमने हर घर में शोचाले पहुचाया है वैसे ही हमें हर घर में पानी पहुचाना है यह हमारा प्रण है प्रधान मंत्री ने कहा कि 18 क्रोड ग्रामिन घरों में सिर्फ 3 क्रोड घरों में ही नल से पानी पहुचता है अगले पास सालों में हमें ग्रामिन शित्रों में 15 करोड घरों में पाइप के जरिये नल का पानी पहुचाना है अगले पास सालों में केंदर और राजे सरकारे 3.5 लाग करोड रुपे से जादा खर्च पानी के लिए खर्च करने वाले हैं प्रधान मंत्री ने का कि अटल भूजल योजना हो या जल जीवन मिशन से जूरी गाइड लाइन ये दो हजार चोबिस तक देश के हर खोने तक जल पहुचाने का भाउत बड़ा मिशन है पानी ही घर उद्योग और खेट सबको प्रभावित करता है पानी का संकट किसी से छीपा नहीं है या हम सब के लिए और देश के लिए चिंता का विश्य है उन्होंने कहा कि हम पांस तरो पर एक साथ काम कर रहे हैं पहला हमने पानी से जुड़े जो डिपार्टमेंट है उसको साइलो को तोड़ा है दूसरा हमने हर शेत्र की जमीनी सिती को देखती हुए योजनाओं को शुरू करने पर ध्यान दिया है तीसरा उपलत पानी के सही संचेन और विपनन पर ध्यान दिया है चोथा पानी की एक एक बूंद का ध्यान दिया है पानी की रिसाइक्लिंग हो इस पर ध्यान दिया है स्रिमान राजनात सिंग जी, स्रिमान गजेंदर सिंग सेखावज जी, स्रिमान रतानलाल कटारिया जी, यहों पस्तित सभी महानुभाव, देवियों और सज्जनों, देश भर के, अने कौमन सर्विस सेंटर से, हजारों लोग, विशेश कर, गाउं के पंच सरपंच भी, इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं, इसके अलाबा, हिमाचल प्रदेश के मनाली से, वहाँ के मुख्यमंत्री, स्री जैराम ठाकूर जी, वन मंत्री, स्री गोविन सीन जी ठाकूर, वहाँ के सांसर्थ, स्रिमान राम स्वरुप शर्मा जी भी, तक्निक के माध्यम से, इस कारकम में हमारे साथ शामिल है, उनके साथ, अटल जी के प्रिय गाउं, जो मनाली में, जिस गाउं में अटल जी जाकर के रहा करते थे, अटल जी के प्रिय गाउं से भी, इस समारों में वहाँ लोग, टेक्नलोजी से जुड़े हुए हैं, मैं आप सभी का भी, स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं, आज इस मन्द से मैं सबसे पहले, देश के लोगों को, दुनिया को, क्रिस्मस की बहुत बहुत बधाई और शुब कामनाई देता हूं, मेरी क्रिस्मस, आज भारत के दो दो रत्नों, हम सभी के स्रध्धे, अटल जी और महामना मदन मोहन मालविया जी का जन्म दिवस भी है, मैं इन दोनों महापुरुषों को, आदर पुरवक नमन करता हूं, देश की तरफ से, इन महापुरुषों को सरध्धांजली अर्पित करता हूं, मुझे बताया गया है कि प्रिणी में जो मनाली के पास है, आज अटल जी किस मृति में सबने मिलकर के गाउवासियों ने एक हवन की योजना की, कई अनेक कारकम भी बनाए हैं, साथियों, आज देश के लिए, बहुत महत्वपुर्ण एक बड़ी परियोजना का नाम, अटल जी को समर्पित किया गया है, हिमाचल प्रदेश के लद्दाक और जम्मु कश्मीर से जोडने वाली, मनाली को ले से जोडने वाली, रोहतांग टनल, अब अटल टनल के नाम से जानी जाएगी, हिमाचल के लोगों को, प्रिणी के लोगों को, ये सरकार की तरफ से अटल जी के जन्म दिन पर, एक बहुत बड़ा महत्वपून उफहार है, ये सिरफ हिमाचल या ले लद्दाक इतना सिमित नहीं है, एक प्रकार से, अटल जी के वीजन का, पूरे देश की सुरक्षा की दुरुष्टी से भी, एहम महत्वपू है, टुरिजम की दुरुष्टी से भी, इसकी एहमियत बहुत जादा है, ये अटल जी ही थे, जिनोंने इस टनल के महत्वपू को समझा, और उसके निर्मान का मार्ग बनाया था, अटल जी के नाम पर, इस टनल का नाम करन होना, हिमाचल के प्रती उनके लगाव, और अटल जी के प्रती, आप सभी के आदर और असिम प्यार का भी प्रती है, साथ योब मेरे लिए ये भी खुशी की बात है कि मैं उन दिनों में संगठन का काम करता था माचल में रहा करता था और जब भी अटल जी का मनाली आना होता था प्रदान मंत्री के रूप में भी तो स्वाभाई गुरूप से एक संगठन की जिम्मेबारी होने के कार मैं भी वहाँ रहता था और ये जो सारा मन्थन चला था इस कारकम का इस योजना का तो मुझे भी बड़ी नदिक से बड़ी बारी किसे इन चीजों को सुनने का समझने का मौका मिला था तब कभी सोचा भी नहीं था कि आज मुझे अटल जी के उस सपने को अटल जी के नाम से जोड़ने का आज सवभागे मिलेगा करगिल के यूत के बाद सुरक्षा की दुरस्टी से स्ट्रेटिजिक दुरस्टी से ये बहुत महत्वपुन हो गया था कि हमें नई विवस्ताय विक्सित कर दी होगी और अब सुरक्षा की दुरस्टी से तो अनेक अनेक प्रकार के इसके महत्वपुन आयाम है लेकिन साथ साथ लेल अदाख और कर्गिल ये एक ट्रमेल वहां का भाग्य बदल देगी एसा मेरा पुरा विस्वास है साथियों पानी का विशय अट्रल जी के लिए बहुत महत्वपूर्ट था उनके रदय से बहुत करीब था जब अट्रल जी प्रधान मंत्री थे तो शांता कुमार जी जो कभी हिमायचल के मुख्मंद्री भी रहा करते थे हमारे वरिष्ट नेता है शांता कुमार जी के नेत्रुत्व है उस समय पानी को लेकर के बहुत बड़ी योजना को आकार दिया गया था लेकिन बाद में अटल जी की सरकार नहीं रही और पानी की योजना ही बह गई हमने पिछले सरकार के दर्मयान पर इस पर बल दिया और अब इक मिशन मोड में इस काम को आगे बढ़ाने का तैक किया है पानी को लेकर के अटल जी का जो वीजन था वो वीजन आज भी हमें प्रेना देता है अटल जल अटल जल योजना हो या फिर जल जीवन मिशन से जुड़ी गाइडनाइन्स ये 2024 तक देश के हर घर तक जल पहुँचाने के संकल्प को सिद्ध करने में एक बड़ा कदब है साथ्यों ये पानी ही है जो घर खेत और उद्ध्योग सब को प्रभावित करना है और हमारे हाँ पानी के स्रोतों की क्या स्थिती है ये किसी से छुपी नहीं है पानी का ये संकट एक परिवार के रुप में एक नागरी के रुप में हम सब के लिए चिंता का विशे तो है ही एक देश के रुप में भी ये विकास को हमारे सपनों को साकार करने में प्रभावित करता है नुई इंडिया को हम जल संकट की हर स्थिती से निपटने के लिए हम सब को मिल करके इस्थिती को मजबूत करना ही होगा और इसके लिए हम पांच स्थर पर एक साथ काम कर रहे हैं पहला पानी से जुड़े जो डिपार्टमेंट है हमने उनके साइलोस को तोड़ा है दूसरा बारत जैसे विवितिता भरे देश में हमने हर खेतर की जमिनी स्थिती को देखते हुए योजनाओं का स्वरूपताय करने पर जोड दिया है तीसरा जो पानी उपलब्द होता है उसके सही संचयन और वित्रण पर ध्यान दिया चोथा पानी की एक-एक बुंद का इस्तमाल हो पानी की रिसाइक्लिंग हो इसे योजनाओं में प्राक्षिक्ता दी और पांचवा सबसे महत्वपून वो है जागरुता और जन भागिदारी साथियों चुनाओं से पहले जब हमने पानी के लिए समर्पित एक जल शक्ती मंत्राले की बात की थी तो कुछ लोगों को लगा कि ये कैसा बाता है लेकिन बहुत कम लोगों ने इस बात पर गौर किया कि क्यों इसकी जरूरत थी साथियों वर्सों से हमारे यहाँ पानी से जुड़े विशे चाहे रिसोर्सीज हो कंजर्वेशन हो मैनेजमेंट हो तमाम अपरेशन और काम अलग-अलग डपार्टमेंट पे बटा हुआ था यानि एक तरह से कहे तो जिस साइलोस की मैं बात करता हूँ अगर हम सिर्फ पानी विभाग कोई देखे तो पता चलता था कि सरकार कितने साइलोस में बटी हुई है इस वज़े से कहीं राज्जवार केंडर सरकार में कहीं केंडर सरकार के अलग-अलग मंत्रालव में कहीं अलग-अलग विभागवार मंत्रालव के बीच अक्सर विवाद होता रहता था कुछ ने कुछ दिक्कत आती रहती थी इसका नुक्सान ये हुआ कि पानी जैसी मूल आवश्रक्ता के लिए जो एक होलिस्टिक एप्रोच चाहिए वो पहले की सरकारों के समय अपना यी नहीं जा सकी जल सकती मंत्रालाई ने इस कमपार्टमेंटलाइज एप्रोच से पानी को बहार निकाला और कॉम्प्रियंसिव एप्रोच को हमने बल दिया इसी मांसून में हमने देखा है कि समाज की तरफ से जल संकती मंत्रालाई की तरफ से बाटर कंजर्वेशन के लिए द्यापक प्रयास हुए है सात्यों जिस खेत्रिय भी विट्ता की बात मैंने की पानी से जुड़ी योजनाओं के लिए बहुत महत्प पूरा है हमारे यहां तो कहा जाता है कि हर कोस पर पानी बदल जाता है पानी और वानी दोनों के लिए कहा गया है अब जो देश इतना विवीद हो इतना विस्तरत हो वहाँ पानी जैसे विशे के लिए हमें हर ख्षेत्र की आवश्रक्ताओं को देखते हुए आगे बढ़ना होगा इसी सोच ने अटल जल योजना का आधार ताई किया है यानि एक तरफ जल जीवन मिशन है जो हर गर तक जल पहुँचाने का काम करेगा और दूसरी तरफ अटल जल योजना है जो उन छेत्रों पर विशे ज्यान देगी जहां ग्राउंड वॉटर बहुत नीचे गए हैं और तेजी से नीचे जा रहे हैं आज की पेड़ी दो चीजे बड़ी आराम से देख सकती है एक टेक्नलोजी इस तीजे से बदल रहती है आपको पता चलता है कि पिछले महेंने तो टेक्नलोजी में यह था इस महेंने यह आ गया अगर बारी की से देखोएं तो आपको यह पता चलेगा कि पिछले साल तो पानी इतना नीचे था, इस साल और नीचे चला गया, थोड़ा ध्यान दोगे तो पता चलेगा, कि आपके आँखों के सामने, पानी कितना नीचे चला जा रहा है, मुझे बराबर याद है, जब मैं पंजाब में काम करता था, उस समय पंजाब में इस बात क चर्चा होती थी कि हाँ पानी इतना उपर है कि खेती में काम को नुक्षान होता है आज 20 साल हुए वहाँ पर से शिकायत ये हैं कि पानी इतना नीचे चला गया है कि खेती करना मुश्कील है यहने कैसे हालत तेजी से बिगड रहें अगर हम सब तो हम खुदी अपने आपको कितने गहरे संकट में डाल देंगे सात्यों इस योजना से माराष्टर, हरियाना करनाटर, राज़तान, यूपी एमपी और गुजरात इन सात राज्यों के भूजल को उपर उठाने में बहुत मद्द मिली कहने के तो सात राज्य है लेकिन एक प्रगार से ये हिंदुस्तान का पचास प्रतिक्षत हिस्सा है बाकी हिस्सा वो है जहां अधिक पानी की समस्या है बार बार फ्लड आते हैं बार बार पानी के कारण मुसिबत आती हैं और ये इलाक ऐसा है जो पानी के बिना तरस रहा है हिंदुस्तान ने ऐसे संकर से गिरा हुआ है और देश का प्रधान मंत्री और देश का जलशक्ति मंत्री दोनों ऐसे इलाके से आ रहे हैं जहां पानी की किल्लत क्या होती हैं जो ज़ब से जानते हैं हम बो लोग हैं जिन्हों ने उस मुसीबत को जेला है आँखों के सामने देखा है और इसलिए इस फीडा को इस दर्ध को हम भली बाती समझ पाते हैं और इसलिए मिशन मोड में काम करने का मिजाज भी बनता है साथ वे इन साथ राज्यों के 78 जिलों में 8300 से ज्यादा ग्राम पंचा है तो मैं बूजल की स्थिती बहुत ही चिंता जनक है इसका क्या खामियाजा वहां के लोगों को उठाना पड़ता है वही सबाएं सारे गाउं वाले टेकनलोजी से हमसे जुड़े हुए हैं वो इस बात को सुन रहे हैं वो समझ रहे हैं इसके महात्माई को समझ रहे हैं इन खेत्रों की किसानों की पजुपालों को की छोटे छोटे उद्यमियों की वहां की महिलाओं की दिक्कत है किसी से छिप्पी हुई नहीं है सार्थियों लोगों को इन दिक्कतों से मुक्ति मिले जल स्तर में सुधार हो इसके लिए हमें जागरुकता अभियान चलाने होगे Artificial Intelligence Internet of Things और जरूरी डेटा को हमें जोड़ना पड़ेगा और सबसे प्रमुख बात हमें जल सवरक्षम और जल समवर्धन पर बल देना होगा ताकि पानी की एक-एक बिंद का उचित उप्योग हो और यह आखिर होगा कैसे इस ट्रीम का नेत्रूता करेगा कौन क्याप सर करेंगे सरकारी मनाजिम करेंगे बिरोकेट करेंगे जी नहीं इसके लिए हमें उन लोगों तक जाना होगा उन लोगों को जोडना होगा जो पानी का इस्तमार करते है जो पानी के संकट से प्रभावित है इसके लिए हमें अपनी उन मातों बहनों के पास जाना होगा जो घरों की असली मुखिया होती है घरों में पानी का उप्योग जरुरत के अनुसारी हो जहां तक संबव हो रिशाइकल किये पानी से काम चलाए जाए यह अनुशासन घरों के पितर भी लाना ही होगा और मैं तो स्टार्ट अफ वाली दुनिया से भी कहूंगा कि वो ऐसी चीजों का निर्मान करे कि जहां कम से कम पानी से अधिक से अधिक काम हो पाए टॉयलेट की रचना कैसी हो टॉयलेट को फ्लस करना है तो कितना पानी लगेगा कम से कम पानी कैसा हो कुछ लोगों ने बनाया है कि वोस बेजिन का जो पानी होता है त़ियलेट की तंकी में जाता है और फ्लस करना उता है वो ही पानी फिर से उप्योग में आता है कई प्रयोक हो रहे स्टार्ट अप दुनिया के लोग इसमें आगे आ सकते हैं और पानी की बचा तो इस प्रकार से पानी का उप्योग घरों में कैसे हो ऐसी विवस्थ जैसे हमने एलेडी पल्प का अभियान चलाए ग्यारा हजार मेगावोड बिजली बचाने में एलेडी पल्प अभियान काम कर गया उसमें किसी घर माली को हिसाब किताब नहीं लगाना पड़ा अब चालू करू कि बंद करू एक विवस्था से ही बड़ा बडलाव आया अगर स्टार्ट अप दुनिया के लोग आगे आते ह तो मुझे विस्वाफ हैं कि ऐसी व्यवस्थाइं विक्सित होगी जिसके कारण कम से कम पानी में गुजारा करने के आदथ हो लेकि घर उपयोग में आने वाला पानी इसकी मात्रा बहुत ज़्यादा नहीं होती है सबसे ज़्यादा पानी का उप्योग हमारी हाँ खेती में होता है अगर हम वहाँ फोकस करेंगे और इसके लिए हमें किसानों के पांस विशेश रुप से जाना ही होगा हमारी खेती भूजल से सिंचाई पर बहुत अधिक निर्भर है अगर लेकिन ये भी सच है कि हमारी सिंचाई के पुराने तोर तरीकों से बहुत सा पानी बरबाद हो जाता है हमारे किसान की एक साई की बनी हुई है किसान की बनी हुई है ऐसा नहीं हम लोगों की बनी हुई है बाल्टी भर पानी से नहना है तो लगता है नाहिर नहीं है जब तक ही फवारा नहीं चलता है जैसे हमारी साइकी बनी हुई है वैसे ही किसान को भी पूरा खेत पानी से लबालब भरा हुआ नहीं दिखता है तब तक उसको चैन नहीं होता है उसको लगता है कि बद अब लबा लब पानी भर गया बद अब खेती ठीक है और पानी जमिन के लिए है कि पौधे के लिए इसका भेदी समझ नहीं है एक्चुली पानी पौधे तो चाहिए लेकिन किसान पानी जमिन को देता है उसका दोस्त नहीं है हमने उस तक सही बात पहुंचा ही नहीं है उसी प्रकार से फसल जब पता है भाई कि कुछ फसल ऐसी है जो पानी सबसे ज़्यादा लूटती है लूटती है मैं कहता हूँ अब उन फसल से कैसे बहार आए हम फसल में परिवर्तन कैसे करें मैं हर्याना सरकार का बदाई देता हूँ मनोलाल जी घटर ने वहां के किसानों को स्पेशल इंसेंटिव अभ्यान चलाया और कम पानी वाली फसलों की तरफ ले जाने के लिए बड़ा सफल प्रयोक किया है हर्याना को बचाने का एक बड़ा अभ्यान है वो सारे देश में करना पड़ेगा उसके बिना हम स्थिती को बदल नहीं पाएंगे इसके अलावा गन्ना हो धान हो बहुत सी ऐसी फसले भी है जो बहुत जाजा पानी चाहती है इस प्रकार की फसले जहां होती है वहाँ कई बार ये पाया गया है कि इन जगों पर भूजल का स्तर तेजी से घड़ता जा रहा है इस थिती को बदलने के लिए हमें किसानों को बर्षा जलके संचयन के लिए बैकलपी फसलों के लिए जागरुक करना होगा उन्हें इस अंदोलन का नेत्रुत्व किसानों को देना होगा जादा से जादा माइक्रो इरिकेशन की तरफ बढ़ना होगा मुझे बराबर याज मैं गुजरात में था मैंने वहाँ जो सुगर फैक्टरिज थी उनको बड़ा दबाव डाला था कि आप के हाँ जो गन्ना के किसाने उनको समझाईए कि वो स्प्रिंकलर से ड्रीप इलिकेशन से गन्ने की खेती करे गन्ना किसान ये मानने को तयार नहीं था कि स्प्रिंकलर और ड्रीप इलिकेशन से गन्ना पक सकता है मानने को तयार नहीं था हमने कंपल्सरी किया उसी का गन्ना लिया जाएगा जो स्प्रिंकलर और ड्रीप इलिकेशन का उप्योग करेगा जब ये कंपलसरी हो गया अभ्यान चलाया दबाव डला सुगर फैक्टरी की तरफ स्थरा आर्थिक मदद की गुज़रा सरकार की दरफ से आर्थिक मदद की परणा में यह आया कि फसल जादा हुई सुगर कंटेंट भी बढ़ा इतना ही नहीं जो लोग गन्य को जानते हूं को मालूम है गन्य की जो दो गांट होती है अगर वो पास-पास होती है तो उसका सुगर कंटेंट कम होता है लेकिन अगर वो डिस्टन जादा होता है तो उनका सुगर कंटेंट बढ़ता है उनको ये सिरफ पानी की प्रधती बदलने से उनका सुगर कंटेंट बढ़ गया और कभी-कभी तो वो प्राइस लेने लग गए अब देश में धीरे धीरे विश्वात बढ़ने लगा है कि flood water की ज़रूत नहीं है हम sprinkler और drip irrigation से भी गन्ना की खेती कर सकते हैं और अच्छी कमाई कर सकते हैं और इसलिए per drop more crop यह संकल्प हमने खेत में हर किसान तक पहुँचाना पढ़ेगा और कभी-कभी किसान को उसकी भाशा में भी समझाना पढ़ेगा अब आप सोच लीजिए कि परिवार में मानो एक बहुती दूबला पटला बच्चा है शारीक विकास नहीं हो रहा हिल्दी नहीं हो रहा है बजन भी कम है और बड़ा कभी हस्ता भी नहीं है मुश्कराता नहीं है बड़ी मुश्किल से इधर से उधर देखता है ऐसा दूबला पटला है और माबाप को लगे रहे इसकी तब यह ठीक करनी है तो बालती भर दूद ले आए उसमें बदाम डाले केसर डाले बढ़िया बढ़िया चीज़े डाले और दिन में तीन बाप उस पानी से उसको नहला दे फरक आएगा क्या मजबूती आएगी क्या अगर उसके बजाए सिरफ दो सो ग्राम दूद ले करके चमत से पिला दें तो फरक आएगा क्या आएगा किसान को उसकी भाषा में समझाना होगा उसको तुरंट समझाएगा हाँ या यह गले उतरता है दो चमच दूद पिलाते पिलाते ठीक कर सकते हैं ये बाल्टी भर पानी दूद से नहलाने से नहीं होता है फ्लर्ड इरिगेशन से नहीं होता है बुन्द बुन्द पानी से परिवर्टन आता है ये बात उसको समझानी होगा साथ्यों जब हम घर के लिए कुछ खर्च करते हैं तो अपनी आए और बैंक बैलेंस भी देखते हैं अपना बजेट बनाते हैं ऐसे ही जहां पानी कम है या ज़्यादा है वहां गाउं के लोगों को बॉटर बजेट बनाना बहुत अनिवारिया है और उस आधार पर फसल उगाने के लिए हमें प्रोसाइट करना होगा मैंने तो देखा है जिब गाउं में अगर बॉटर सिस्टेम शुरू हो जाती है और नल से पानी आना शुरू हो जाता है शहरों में तो खास तो वो क्या करते हैं उनको पता होता है कि सुबह छे बजे पानी आता है तो बाल्टी नल के नीचे उल्टी रख देते हैं और नल चालू करके सो जाते हैं ताकि सुबे गंटी का काम बुन नल करता है, छे बजे पानी आता है तो बाल्टी से आवा जाती है, तो घर बाले जागे आते हैं, मैं आप लोगों की बात लिए कर रहा हूँ, और फिर उचने के बाद मन करता हैं, आदा गंटा तो पानी चला ही जाता है, ऐसी कई कई चीज़े हैं तो हम दिरे दिरे बदल सकते हैं, वैसे ही गाउं में भी, और मैं कहूंगा यहां जो गाउं के लोग आए हैं, और क्यों गाउं के लोग आज टेक्नलोजी के मात्यम से हम से जुड़े हैं, उनको भी मैं पताना चाहूंगा, कि अटल जल योजना में सबसे बड़ी जिम्मेदारी हम सब नागरिकों की हैं, हम सब किसानों की हैं, हम सब मिलकर के जितना अच्छा काम करेंगे, उससे गाउं का तो भला होगा ही, ग्राम पंचायतों का भी भला होगा, अटल जल योजना में, इसलिए ये भी प्रावधान किया गया है, कि जो ग्राम पंचायते, पानी के लिए बहतरीन काम करेंगी, उन्हें और ज्यादा राशित दी जाएगी, इंसेंटिव दिया जाएगा, ताकि वो और अच्छा काम कर सकें, मेरे सरपंच भाईयों और बेनों, आपकी महनत, आपका परिश्णम, आपकी भागी दारी, देश के हर घर तक जल पहुंचाने के लिए बहुत महत्पपूर्ण है, मैं अटल जल योजना से जुड़े, सभी 8300 सरपंचों से कहना चाहता हूँ, कि आपकी सभलता न सिर्फ अटल जल योजना को काम्याब बनाएगी, बलकि जल जीवन मिशन को भी मजबूती देगी, और कैसे करता है ये, ये आप अगर थोड़ा जानने का प्रयास करोगे तो भली भाती आप उसको उठा लोगे, ये देश के प्रतेग नागरी को भी जानना जरूरी है, साथ योँ आजाती कि इतने वर्षो बाद भी, आज देश के तीन करोड घरो में ही, मैं यहाँ किसी के आलोचना करने के लिए नहीं आया, लेकिन सच्चा ही हमें पता होनी चाहिए, तीन करोड घरो में ही नल से जल पहुंचता है, सोचिए, अठारा करोड ग्रामिन घरों में से तीन करोड घरों में, सतर साल में जो काम हुआ है, हमें उससे अनिक गुना काम आने वाले पांच साल में करना है, यानि पांच साल में पंद्रा करोड घरों तक पानी साप पानी पाइप से पानी पहुचाना है आपने देखा होगा इन दिल्ली में पानी को लेकर के कितनी जागरूपता और कितनी नराजी आई है लोगों की चाहां तरब से आवाज उठ रही है कि हमें दिल्ली में देश की राध्दानी और गंदा पीने का पानी अशुद चिंता का विशे बना हुआ है और इसके लिए अगले पांच वर्सों में केंद्रों और राज्य सरकारे मिल करके साड़े तीन लाग करोर रुपिय से जादा खर्च पानी के लिए खर्च करने जा रहे है हो सकता है कल कोई हेडलाइन बना देगा साड़े तीन लाग करोर पानी में साड़े पानी अपने आप में यह संकल्प हमारा बहुत बड़ा बिराठ है लेकिन हमारे पास सफल होने के सिवाए देश वास्यों के पास कोई विकल्प नहीं है और मुझे भी स्वास है जिस प्रकार से स्वच्छता के अभियान में देश का हर वर्ग जूड़ गया मिडिया ने भी नेतरुत्व किया कर्परेट वर्ल ने भी नेतरुत्व किया गवर्मेंट मशिंडरी ने नेतरुत्व किया हर किसे ने इसको अपनी जिम्मेवारी माना पानी को भी हर किसी को अपनी जिम्मेवारी समझना होगा और पानी परमात्मा ने दिया हुआ प्रसाद है इसको बर्बाद करने का हमें कोई हक ने ऐसे में हमारी प्रतिवद्दता जमीन पर देश के गाउं गाउं में दिखनी भहुत आवश्चक है आज जो जल जिवन मिशन की गाईडलान जारी की गई है वो इसमें हम सब को मुझे क्या करना है गाउं में क्या करना है इसकी पूरी पूरी उसमें जिम्मेवारिय अताय है साथियों जल जिवन मिशन का यह भ्यान सिर्फ हर गर तक स्वच्च जल पहुचाने से नहीं जुड़ा हुआ है हमारी मा बहनों को घर से दूर जाकर पानी न लाना पड़े उनकी गरिमा का सम्मान हो उनकी जिन्द की आसान बने ये भी हम सबका दाईत्व है इस मिशन का लक्ष है आज भी जब किसी भुजुर्ग मा को पानी के लिए भड़कते देखता हूँ जब किसी बहन को सिर्फ़ पर मटके रखकर मील और पड़ल चलते देखता हूँ तो बच्पन के वो सारे दिन सामने याद आ जाते हैं कि अब इतने सारों के बाद भी देख भर की करोडों ऐसी बहनों को पानी जुटाने की तकलिफ से भी मुक्ति दलाने का समय हम सब की जिम्मेवारी के रूप में आ चुका है जैसे हमने हर घर में सौचाले पहुँचाए उसी तरह हर घर में जल्बी पहुँचाएंगे ये जिम्मेवारी एक प्राण के रूप में एक मिशन के रूप में देश वाचियों को लेनी होगी और हमें समने मिलकर के काम करना पड़ेगा और जब संकल्प ले लिया है तो इसे सद्ध करना भी हमें नई शक्ति देता है नय उत्सा देता है सफलता और अधिक कुछ करने के लिए प्रेणा देती है साथ यो गाउं की भागिदारी और साजेदारी की इस योजना में मात्मा गांदी जी का जो ग्राम स्वराज की का भी इसके अंदर एक सुगंद है इससे महक है पानी से जुड़ी योजना है हर गाउं के स्तर पर वहाँ की स्थीती परिस्थी की अनुसार बने इस जल जीवन मिशन की गैडलाज बनाते समय ध्यान रखा गया है इतना ही नहीं ग्राम पंचायत या पंचायत इसके द्वारा बनाई गई पानी समिती ही अपने स्तर पर वत्मानी से जुड़ी योजना बनाईगी उसे लागू करेगी उसके देखने करेगी और इसलिए हमें पानी की लाइन की प्लानिंग से लेकर उसके प्रबंद तक सिगाउं को जोडने का काम हमें करना है हमें हमेशा याद रखना है कि गाउं के मेरे भाई बेहनों के पास बुजुर्गों के पास पानी के सोतों को लेकर पानी के भनारत से जूरी बातों का खजा पुनाने जमने में क्या होता था हम कैसे करते हैं किसी भी गाउं में जाईए गाउं के हर वेक्ति को तो पानी के समझ में वो क्या करते है दूसकी पूरी जानकरी होगी एक लिविंग मेमरी उनके पास होती है हमें गाउं के लोगों से मैं नहीं मानता हूं इससे बड़ा कोई एक्सपर्ट के लिए या कोई कंसल्टन्सी की फर्म की जरूरत है गाउं के बुजूर की इसमें काफिये में गाइड कर सकते हैं और इसलिए गाउं के लोगों के अनुभव का हमें पूरा इस्तिमाल करना है साथियों हमारी सरकार का प्रयाज जल जीमन मिशन में जान्दा से गाउं के लोगों को उनको अधिकार देना वो ही अपने गाउं का भविष्ण के लिए अगे बढ़े उनहीं को आतमंंदिर बनाना यही इस कारकम की विशेस्ता है इस मिशन के लिए हर गाउं में एक विशेस कमिटी बनाई जाएगी गाउं के सतर पर ही एक्शन प्लान बनेगा और मैं इस खेतर में काफी सालों तक काम करका आया हूँ तो मुझे मालूम है जब मैं गुजरात में थे कच्छ में रेगिस्तान पानी की बड़ी किल्ड़ रहती है तो हमने महिलाओं के ही समीतिया बनाई पानी समीति महिलाओं की सब महिलाए जिम्मेवार और हमारा अनुभव यह आया कि उन महिला समीतियों ने हैंड पंक को कैसे रिपेर करना वो भी सिख लिया मोटर कब चलाना कैसे चलाना वो भी सिख लिया पानी का टैक्सेज जो थे वो भी महिलाए बिलकुल हंडेड परसंट कलेक करती थी और इंटरनेशनल एजेंसिस ने उनको एवर्ड दिये थे महिलाओने इतनी संवेदन सिल्था के साथ इस पूरे काम को आगे बढ़ाया था आज भी कर रही है और उसमें एक्स्परटाइज आ गई हूंकी पानों के समझ में गहरी समझ आ गई है पानी के साथ जुड़ी हुई टेक्नलोजी अप्ग्रेड टेक्नलोजी इसको भी वो खोड़ती रहती है कुछ दू कुछ नई प्रयोक करती रहती है हम भी चाहेंगे के पूरे देश में किसान भी खुद नेतुरत्व करें माताए बहने भी नेतुरत्व करें और मेरा याग्रह होगा किस कमीटी में कम से कम हो सके तो स्थ प्रतिशत अगर नहीं संभव है तो कम से कम पचास प्रतिशत तो हमारी बहने हमारी माताए होनी ही चाहिए इतना ही नहीं साप पानी आ रहा है या नहीं इसकी जांच के लिए गाउं के ही निवाश्यों वहां के भेन बेटियों को ट्रेन किया जाएगा इसी तरह कौशल विकास जोजना के माध्यम से बड़े स्तर पर गाउं के युवाउं को फीटर, प्लंबर, इलेक्टरिशन, मिस्त्री ऐसे अनेक कामों की ट्रेनिक दी जाएगी ताकि एक पूरा इकोसिस्टिम वही डेवलप हो इन सारे प्रयासों के बीच कुछ दुर्गम इलाकों में कुछ सुदूर पाढ़िक शेत्रों में मौसम और भोगोलिक स्तिजी की बज़े से वहाँ पानी नीचे से उपर ले जाना पड़ता है मुश्किन काम होता है उसके लिए भी वहाँ की आवश्क्ता के अनुसार हमें काम करना होगा उन जगह को हम छोड़ नहीं सकते हैं ऐसे स्थानों के लिए वेहिकल पी व्यवस्थाओं को हमने विक्सित करना होगा वहाँ भी ये सुनिशित किया जाएगा कि उन गाउं के लोगों को शुद्ध पानी मिले सात्यों जल जीवन मिशन के दोरान एक और नई चीज की जा रही है इस योजना की मॉनिटरिंग के लिए स्पेस टेकनलोजी हम जो सटलाइट छोड़ते हैं कुछ लोगों को लगता है यह किस चीज के लिए है तो मेरे गाउं के किसान का भी भला कर सकता है पानी के सारे स्रोथ की जानकारियां हम स्पेस टेकनलोजी के माधियम से ले सकते हैं हम आर्टिफिशल इंटलिजन्स का उप्योग करके कर सकते हैं हम इंसानी टेकनोलोजी का उप्योग कर गई इवन हर गाउं का हम पानी कहां से कहां की तरब जाता है और मंत्र बनाए हर घर का पानी गाउं में रहे हर गाउं का पानी गाउं में रहे और पानी के जितने भी बहाव हो गाउं के वो हम satellite से उसकी फोटोग्राफी कर सकते हैं 3D फोटोग्राफी कर सकते हैं उसकी एक pen dry हर गाउं में रख सकते हैं और गाउं वाले टाय कर सकते हैं कि इतने इतनी जिगा से पानी बहता है गाउं का तो वहाँ पर उसको रोक लिया जाए अगर 7 दिन पर भी पानी रोक लिया 10 दिन भी पानी रोक लिया वो पानी नीचे जाएगा धीरे धीरे वेटर टेबल आप पराना शुरू हो जाएगे उसी एक प्रक्रिया से पानी शुद्ध होना शुरू हो जाएगा पानी की बहुत बढ़ी ताकत होती आरोग्य को भी आरोग्य को भी अगर कोई एक गारंटी देने वाली आउसद है तो पानी है शुद्ध पानी आपके अंदर इतना रिजिस्टन्स पावर बढ़ा देता है आप कल्पना नहीं कर सकते है जब साबरमती नदी आप मैंसे जो लोग 15 साल पहले गए होंगे साबरमत के बच्चों को कहा जाए कि साबरमती नदी पर निबन लिखो तो वो क्या लिखेंगे वो यह लिखते थे कि नदी में बालू का धेर होता है नदी में क्रिकेट खेला जाता है नदी में सरकस आता है तो उसका टैंट लगता है क्योंकि उन्होंने वही देखा था नदी में पानी होता था वो बच्चों ने देखा ही नहीं था कभी बच्चे सवाल पूछते थे कि ब्रीज क्यों बने हैं सावर्मती नदी पर उनको अस्षर होते ब्रीज को मनाएं उपर क्यों रखा है लेकिन जब नर्वदा का पानी और सावर्मती के पानी को इखटा किया जो रिव यह जार रूपया आता था वो 500 रूपया हो गया क्योंकि पानी उपर आयामदाबाद की अस्पतालों में अगस सितंबर अक्तूबर में जगा नहीं रहती थी शुद्ध पानी पिलने के बाद कोई एपडेमिक की खबर नहीं आई इतनी ताकत होती है शुद्ध पानी में हर गाओं में पानी का कितना भंदरान हो रहा है कितना हर खर्च हो रहा है पानी की स्थिती की बारे में सारी जानकारी पर लगातार मोनीटरिंग की ववस्ता होगी टक्नलोजी का उप्योग करके होगी साथियो जल जिवन मीशन में सरकार ने ये भी प्रावधान किया है कि आपके गाउं में योजना पुरी होने पर सरकार पानी समित्री के खाते में सीधे पैसे भेज़ेगी कोई बीच में कोई नहीं ताकि पानी से जुड़ी विवस्ताओं को देखरेक और सिंचालन गाउं के लोग ही करे मेरा एक और आग्रह है कि हर गाउं के लोग पानी एक्शन प्रान बनाएं पानी फंड बनाएं आपके गाव में पानिस से जुड़ी योजनाओं में अनेक योजनाओं के तहरत पैसा आता है इन सब को मिला करके उसका सही उप्योग करना चाहिए विधायक और सावसत की नीदी से आता है केंदर और राजी की योजनाओं से आता है हमें ये विवस्ता बनानी होगी कि सारा पैसा एक ही जग और एक ही तरीके से खर्च हो इससे टुकड़ा टुकड़ा में थोड़ा थोड़ा पैसा लगाने के बजाएं जाना पैसा एक साथ लगेगा तो परणाम भी सामने आएगा साथ कियो मैं आज इस अवसर पर दुनिया भर में बसे भारतियों से भी आगरा करूँगा कि वो इस पावन अभियान में अपना योगदान दे जिस गाउं से वो विदेशों में गए हैं उस गाउं में पानी को प्राक्षिक्ता दे क्योंकि विदेश में बसा हुआ हर भारतिय कहता है कि मैं मेरे देश के लिए क्या करूँ तो मैं उनको एक काम तो पहले कहता था कि आप अपने परिचीत नौन इंडियर ऐसे पांच लोगों को भारत देखने के लिए भेजिए आज मैं उनको एक और काम कहता हूँ आप अपने गाउं में पानी से जुड़े काम में जो भी योगदान दे सकते हैं जुरूर दे अगर पानी और प्रवास इन दोनों के लिए भी देश में हमारे लोग लग जाए आप देखी कितना बड़ा परिवर्तन आता है मैं आज इस मन्से गाउं में रहने वाले हमारे भाईयों बहनों को भी अपील करता हूँ कि वो पानी के समरक्षन के लिए पानी के वित्रन की विवस्ता को सहमालने के लिए पानी की रिसाइकलिंग के लिए आगया है और जहां पर जरूरत है पिसानों से मेरा आगरा है आप फसल में परिवर्तन कीजिए कम पानी वाली फसलों की तरफ आपको जाना होगा मैं आगरा करूंगा कि आप आगया आईए भायों भेनों आप अपना समय दें अपना स्रम दें आप एक कदम चलेंगे तो सरकार नव कदम चलेगी मैं आपको बादा करता हूँ आईए एक जूड होकर कदम से कदम मिलाते हुए देश के सामान्य जन को स्वच्च पानी के अधिकार से जोडने का अपना दाईत लुह हम सब निभाएं आपके प्रयास आपकी सभलता देश की जल सुरक्षा और रुखादे सुरक्षा के लिए बहुत ही महतोपून है एक बार फिर अटल जल योजना के लिए जल जीवन मिशन के लिए पूरे देश को बहुत बहुत सुबकामना है और अटल तनल हमारे एक नए ख्षेतर के विकास की नई नए द्वार खोल रहा है उसके लिए पूरे जल लदा करगिल के भाईयों को हिमाचल के भाईयों को और देश भर के प्रकूरती प्रेमी यात्रियों को मैं बहुत बहुत सुभाब जुकामना है देते हुए अटल तनल का भी नामकरण करते हुए गर्मानुभव करता हूँ फिर एक बार आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत करें। बहुत करें। बहुत करें। बहुत है।